Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Motorized Drive Pulley के बारे में। हम जानेंगे कि आखिर क्या होता है Motorized Drive Pulley और किस लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसके Application और Advantages के बारे में भी जानेंगे और वर्किंग और कंस्ट्रक्शन के बारे में भी जान लेंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही 800 से ज़्यादा industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। 800 से भी ज़्यादा वीडियोस हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो भी चैनल पर अपलोड करता रहता हूं। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। Motorized Drive Pulley, जैसे कि नाम से ही क्लियर है, इस टाइप की पुल्ली में मोटर जो है वो पुल्ली के ड्रम के अंदर रहता है। और सिर्फ मोटर ही नहीं, मोटर के साथ में गियर बॉक्स भी पुल्ली के ड्रम के अंदर रहता है, यानी कि ये खुद में एक ड्राइव यूनिट है। इस टाइप की पुल्ली को आपको सीधा लगा देना है और आपको गियर बॉक्स और मोटर की अलग से ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मोटर और गियर बॉक्स इसके अंदर में इनबिल्ट होता है। इस टाइप की पुल्ली का शाफ्ट जो है वो फिक्स होता है, जबकि जो ड्रम है वो रोटेट करता है। कन्वेयर बेल्ट सिस्टम में इस टाइप की Motorized Drive Pulley का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, चलिए अब इसके कंस्ट्रक्शंस को समझ लेते हैं। देखिए, सबसे ऊपर में यहाँ पर जो है, देखिए ये है इसका स्टेशनरी एक्सटर्नल शाफ्ट, यानी कि ये शाफ्ट है जो स्टेशनरी रहता है, जैसे मैंने आपको बताया था। और यहाँ पे देखिए ये है इसका इलेक्ट्रिक एसी मोटर, यहाँ पर एसी मोटर का इस्तेमाल किया जाता है जो कि ड्रम के अंदर रहता है। और ये है इसका रोटेटिंग ड्रम, जो आउटर येलो कलर का दिख रहा है वो है इसका रोटेटिंग ड्रम। ये है इसका गियर बॉक्स, और गियर बॉक्स का इनपुट जो है वो मोटर से कनेक्टेड है, जबकि उसका आउटपुट जो है वो डायरेक्ट ड्रम से कनेक्टेड है। यानी कि मोटर से इनपुट ले रहा है गियर बॉक्स और फिर मोटर से लिया हुआ टॉर्क जो है उसे फिर ट्रांसफ़र कर दे रहा है ड्रम में। यहाँ पर यह है इसका ऑयल प्लग मैग्नेट, उसके नीचे है oil drip lip. Oil drip lip का काम होता है मोटर को कूल करना और ऑयल को प्रॉपरली सर्कुलेट करना। कौन से एरिया में? जहाँ पर मोटर है, ये मोटर के कूलिंग के लिए लगा हुआ है। और फिर यहाँ पर देखिए फैक्ट्री ऑयल फील्ड, तो देखिए ये फैक्ट्री ऑयल फील्ड जो है ये गियर बॉक्स के लिए ऑयल जो फिल किया जाता है मैन्युफैक्चरिंग के दौरान वो है। और इसकी जो लाइफ है वो थर्टी थाउजेंड हर होती है, यानी कि तीस हजार घंटे तक ये चल सकता है, उसके बाद इसे रिप्लेसमेंट करने की ज़रूरत पड़ती है। और यहाँ पर डबल ऑयल सील्स का इस्तेमाल किया जाता है शाफ्ट्स में दोनों साइड, ताकि बाहर का इन्वायरमेंटल डस्ट जो है वो अंदर ना जाए और इसका जो ल्यूब्रिकेंट्स है वो अंदर से बाहर ना जाए।
और यहाँ पर इसका ये जो है ये इसका टर्मिनल बॉक्स है। अब बात कर लेते हैं इसके एडवांटेजेस की। तो सबसे पहला एडवांटेज है ईजी टू इंस्टॉल, यानी कि इसको इंस्टॉल करना बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है, बहुत ही कम समय में इसे इंस्टॉल किया जा सकता है, क्योंकि इसमें सिर्फ आपको पुली को इंस्टॉल करना है, गियर बॉक्स नहीं है बाहर में, ना मोटर नहीं है, सब इसके साथ में ही है। तो आपको खाली ड्राइव पुली को इंस्टॉल कर देना है। It requires less space for its installation. देखिए यहाँ पर गियर बॉक्स और मोटर नहीं है तो आपको अलग से बेस बनाने की ज़रूरत नहीं है और आपको ज़्यादा स्पेस इसमें नहीं लगने वाला है, बहुत ही कम स्पेस लगता है क्योंकि ये जो है ये कॉम्पैक्ट है। तीसरा इसका एडवांटेजेस है कि it does not require more alignments, यानी कि यहाँ पे ज़्यादा अलाइनमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जैसे कि अगर हम इसको कंपेयर करें अपने कन्वेंशनल कन्वेयर बेल्ट में तो उसमें क्या होता है, मोटर टू गियर बॉक्स पहले अलाइनमेंट करना पड़ता है, फिर gear box to head pulley alignment करना पड़ता है। तो ये टाइम टेक टेकिंग है, प्रोसेस है, है ना। यहाँ पर किसको भी आपको अलाइनमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको बेस का मास्टर लेवल चेक करके और आपके पुल्ली को, ड्राइव पुल्ली को आपको इंस्टॉल करना है। चौथा इसका एडवांटेज है smooth in operation and it does not produce noise. देखिए क्योंकि यहाँ पर गियर बॉक्स और मोटर जो है वो ड्रम के अंदर में है और हेलिकल गियर्स का इस्तेमाल किया जाता है यहाँ पर गियर बॉक्स में, तो इसलिए इसका जो ऑपरेशन है वो बहुत ही स्मूथ होता है, बिल्कुल नॉइस जो है वो ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं होता है। नेक्स्ट एडवांटेज इसका है कि it is more safer as compare to conventional conveyor belt system. तो जो कन्वेंशनल कन्वेयर बेल्ट सिस्टम में जो ड्राइव यूनिट होता है उसमें मोटर अलग से लगा होता है, फिर वहाँ पे कपलिंग है जो कि बाहर में रोटेट करते रहते हैं, गियर बॉक्स है उसका आउटपुट कपलिंग है वो भी रोटेट करता है, यानी कि रोटेटिंग पार्ट्स जो है वो बाहर में होते हैं, उसे प्रॉपर गार्ड करने की ज़रूरत पड़ती है, प्रॉपर गार्डिंग की ज़रूरत पड़ती है, सेफ्टी गार्ड्स लगाने की ज़रूरत पड़ती है, और उसके बावजूद यहाँ पर रिस्क होते हैं एक्सीडेंट्स होने के। लेकिन इसमें क्या होता है कि कोई भी रोटेटिंग पार्ट जो है वो बाहर में नहीं है, है ना, इसलिए ये उससे ज़्यादा सेफर है, सेफ्टी है इसमें। नेक्स्ट एडवांटेज है आपका efficiency of motorised drive pulley is high. जो मोटराइज्ड ड्राइव पुल्ली पुल्ली है उसका इफिशियंसी जो होता है वो हाई होता है। इसकी इफिशियंसी जो है वो 93 से 95% तक होती है। नेक्स्ट इसका एडवांटेज है it takes less electric power while its operation, यानी कि इसमें जो इलेक्ट्रिक पावर जो है वो भी कम लगता है as compare to conventional conveyor belt system. तो फ्रेंड्स ये वीडियो थी हमारी Motorized Drive Pulley के ऊपर, उसके कंस्ट्रक्शन और वर्किंग और एडवांटेजेस के बारे में भी हमने यहाँ पर डिस्कशन कर लिया। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।